हेलो दोस्तों दोस्तों मैं अभी अभी main atal hoon नाम की मूवी को देखकर लौट कर आया हूँ। फिल्म की कुल अवधि दो घंटे बीस मिनट है एंड ये मूवी भारत के दसवें प्रधानमंत्री श्री Atal Bihari Vajpayee जी के जीवन पर बेस्ड है। एंड इस मूवी में उनके जीवन काल के दौरान काफ़ी छोटी मोटी तमाम घटनाओं को कवर किया गया है, जो काफ़ी अच्छी बात है। उनके जन्म से लेकर, मतलब बिल्कुल बचपन से नहीं, जब एक वो बालक थे उस वक्त से लेकर और कारगिल विजय तक की जीवन काल को इस फिल्म में दिखाया गया, काफ़ी अच्छे से दिखाया गया है। उसके बावजूद फिल्म पूरी तरह से परफेक्ट नहीं है, मतलब छोटी मोटी घटनाओं को दिखाने के बावजूद इंडिया में जो छोटी मोटी चीज़ें हुई सबको काफ़ी अच्छे से कवर किया गया। उसके बावजूद यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जो आपको फील होंगी एंड एंड वो चीज़ें हैं फिल्म की शुरुआत में, फर्स्ट हाफ में। एंड जब एक दो चीज़ें हैं जो जिनके बारे में मैं एक अच्छे से थोड़ा प्रकाश डालना चाहूँगा जिन चीज़ों पर। जब वो लड़के थे, बीस साल की उम्र थी, उनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ चौबीस में एंड उन्नीस सौ चवालीस का सीन था जब वो स्कूल में अपने स्कूल में भाषण दे रहे थे एंड वहीं पर उनको राजकुमारी नाम की वो लड़की मिलती है, मतलब प्रेम प्रसंग वगैरह, जहाँ पर फिल्म में हीरोइन की एंट्री हुई ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि वो मेन हीरोइन नहीं थी, वो चीज़ें बाद में अलग हुई, लेकिन तब तक के लिए वो ही हीरोइन थी। तो उस ज़माने में वो बीस साल की उम्र थी उनकी उन्नीस सौ चवालीस में। तो वहाँ पर वो एक लड़के नहीं, नौजवान नहीं, बल्कि एक आदमी फील हो रहे थे। तो मतलब शुरुआत में Pankaj Tripathi को इस फिल्म में जो कास्ट किया गया है वो अच्छी बात है, उन्होंने अपना काफ़ी अच्छा दिया, लेकिन उसके बावजूद जो प्रोस्थेटिक पर जो काम किया जाना चाहिए था या जो वी एफ एक्स होना चाहिए था वो लड़के नहीं लगते कहीं पे भी इस पूरी फिल्म में। अब भाई इसकी अपेक्षा ऐसा किया जा सकता था कि किसी नए एक्टर को वहाँ पर उन सीन्स के लिए कास्ट किया जा सकता था जो थोड़ा बहुत उनके जैसा लगता, या बहुत कुछ चीज़ें थी हो सकती थी और बहुत सारे ऑप्शंस हो सकते थे, लेकिन नहीं, उन Pankaj Tripathi को ही यहाँ पर शुरू से लेकर एंड तक उनके किरदार में दिखाया गया, जो कि मुझे लगता है कि गलत हुआ। इससे अच्छा कोई ऐसा एक्टर होता जो आमिर खान की तरह, जैसे दंगल में आमिर खान ने अपना जो मतलब अलग अलग लुक बदला था एंड जो कमाल किया था, वो उस तरीके का कुछ होना चाहिए था। तो भाई लौंडे वाली एक वो फीलिंग नहीं आती जो फिल्म का मेन हीरो है, उसमें वो वाली फीलिंग नहीं आती कि लड़का होगा उस ज़माने बीस साल उसकी उम्र रही होगी एंड उसके बाद फिल्म और थोड़ा बढ़ती है आगे, लगभग तीस पैंतीस साल लगभग, जबकि जब तक उनकी उम्र पैंतीस चालीस के आसपास नहीं हो जाती, जब तक बड़ी बड़ी चीज़ें होना शुरू नहीं हो जाती, तब तक भाई मज़ा नहीं आता मूवी को देखने में। पूरी तरह से फिल्म ड्रामा है, पूरी तरह से ड्रामा है एंड ड्रामे के अलावा कुछ भी नहीं है, लेकिन वो ड्रामा काफ़ी अच्छा था। सेकंड हाफ में आकर मैं यूँ कहूँ कि सेकंड हाफ मुझे थोड़ा बेहतर लगा फर्स्ट हाफ के कंपैरिजन में।
मूवी बिल्डअप होते होते पिकअप करते करते एक अच्छा खासा वक्त ले लेती है। एंड इस मूवी को देखते हुए आपको पहले ही बता दूं कि मुझे पॉलिटिक्स के बारे में ज़ीरो नॉलेज है। इस मूवी को देखते हुए जब एक दो चीज़ें मुझे फील हुई, उसके बावजूद उसके बाद मैंने मूवी हॉल में बैठे बैठे ही AtalBihariVajpayee जी के नाम को विकीपीडिया पर खोला एंड वहाँ पर मैंने देखा कि वो बीजेपी के नेता थे। ये चीज़ मुझे वहाँ पे वहाँ से पता चली, मुझे नहीं पता था कि वो किस पार्टी के थे एंड क्या क्या है। तो मुझे कुछ चीज़ें फील हुई, जैसे मुझे ऐसा लगा कि इस फिल्म के माध्यम से वो कांग्रेस को ज़बरदस्ती नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे थे, ज़बरदस्ती मतलब फिजूल में ही, कि कांग्रेस मतलब देश बर्बाद करने पे तुली है या कुछ और, उस तरह की चीज़ें आप मूवी देखेंगे आपको समझ में आएगा। मैं किसी का भी पक्ष नहीं ले रहा हूँ और ना ही मैं किसी के विपक्ष में हूँ। जो चीज़ें मुझे फील हुई वो मैं बता रहा हूँ, वो मुझे कुछ ज़्यादा फील हुआ। एक दो चीज़ें मैंने नोट नोट करी हैं, मैं पढ़ के बता दूँ आपको। गरीबी हटाओ का नारा देकर कांग्रेस ने फिर से सत्ता तो पाली, पर काम होने की बजाय बदहाली और भी बढ़ गई। जहां जनता को खाने पे खाने के पैसे नहीं थे, वहां इंदिरा सरकार ने पेट्रोल के दाम को सातवें आसमान पर पहुंचा दिया था, पहुंचा रखा था। तो आज के ज़माने में भाई सातवें आसमान से कौन सा नीचे आ गया पेट्रोल के दाम? उस ज़माने में अगर सातवें आसमान पे थे, जो इस फिल्म का डायलॉग है, नरेटर बोलता है ये चीज़ें, तो भाई आज के ज़माने में कौन से सातवें आसमान से नीचे उतर के आ गए हैं? भाई पहले आप पेट्रोल को लेके जाओ, खूब खींच लो, एक सौ दस ग्यारह रुपये तक पेट्रोल मेरे यहाँ पहुँचा था, एक सौ ग्यारह रुपये तक। उसके बाद वो डाउन होकर नाइन्टी सिक्स पे आके टिक गया। उससे पहले वो कहाँ था? वो शायद था एट्टी फोर के आसपास, एट्टी के आसपास कुछ था। आज नाइन्टी सिक्स या नाइन्टी सेवन है पेट्रोल, एंड उसी हिसाब से डीजल भी है। एंड भाई आप पहले खींच के लेके जाओ, उसके बाद थोड़ा सा नीचे कर दो, इसमें पब्लिक खुश हो जाती है। एंड ऐसा ही एल पी जी के साथ, सिलेंडर के साथ ऐसा ही हो रहा है। पहले आप खींच के लेके गए, ग्यारह बारह सौ रुपये तक पहुंचा। एंड आज की डेट में मैं परसों ही अपनी फोर व्हीलर लेके गया था, चेंज कर भरवा के लेके आया हूँ, नौ सौ पैंतीस रुपये का सिलेंडर मुझे पड़ा है। तो इन चीज़ों पर थोड़ा मतलब ध्यान देना चाहिए। अब बीजेपी की सरकार चल रही है, मैं जैसा कि मैंने कहा मैं किसी के भी पक्ष में नहीं हूँ, विपक्ष में नहीं हूँ, उनका थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। आप बिल्कुल सिरे से उनको नकारन, कांग्रेस के टाइम में क्या विकास नहीं हुआ है इंडिया में? ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि विकास नहीं हुआ हो। तो ये चीज़ें मुझे कुछ एक तरफा फील हुई, मतलब ज़बरदस्त इनको चाटने पे लगे हुए, तो वो मुझे थोड़ा गलत लगा। बाकी सबका अपना अपना टेक है, जिसको जिस तरीके से दिखाना है, जिसको जिस तरीके से लेना है वो ठीक है, लेकिन आप बैलेंस बना के चलो। मतलब बैलेंस भी नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि आप सच दिखाओ, ज़बरदस्ती नहीं कि कांग्रेस मतलब देश बर्बाद करने में तुली हुई है एंड वगैरह वगैरह वगैरह, तो वो चीज़ें थोड़ी गलत हैं। एंड एक डायलॉग और था, और अटल जी भारत के दसवें प्रधानमंत्री बने और धरती के इस सपूत ने गद्दी पर बैठते ही धरती का कल्याण करना शुरू कर दिया। इससे पहले जैसे कि इंडिया का कभी कल्याण हुआ ही नहीं, कल्याण हो ही नहीं रहा था, इंडिया अपने आप ही आज़ाद हो गया, क्रांतिकारी तो थे ही नहीं इंडिया में कभी।
तो ये सब यहाँ पर ज़बरदस्ती का एक, एक तरफा दिखाने की कोशिश करी कि वो मुझे अच्छा नहीं लगा। एंड मूवी का फर्स्ट हाफ ज़रा भी अच्छा नहीं है। एंड उसके बाद फिल्म जैसे जैसे घटनाएं होती जाती हैं वो भी इंगेजिंग होती चली जाती है, लेकिन स्टिल कुछ ऐसा नहीं था कि आपको पूरी तरह से जकड़ के हुक एंड बुक करके रखे, वो वाली चीज़ें नहीं है। जब उनकी एक उम्र हो जाती है कि हाँ अब ये आदमी ऐसा हो सकता है, मतलब जब पैंतीस चालीस साल की उम्र हो गई होगी उसके बाद उसके बाद Pankaj Tripathi थोड़े ठीक लगना शुरू होते हैं। उससे पहले तो मतलब एक बच्चा, एक लड़का जिसको दिखना चाहिए था वो आदमी दिखता है, तो वो चीज़ें मुझे यहाँ पर अच्छी नहीं लगी। तो ये है फिल्म। एंड दो घंटे बीस मिनट की लेंथ कहीं ना कहीं ज़्यादा फील होती है, जो ज़्यादा है ज़्यादा है एक ड्रामे फिल्म के लिए, इतना कुछ बहुत ज़्यादा है। मूवी के फर्स्ट हाफ में काफ़ी सारी गुंजाइश थी कि फिल्म को छोटा किया जा सकता था। बाकी परफॉर्मेंसेस बेहतरीन हैं एंड जो कैरेक्टर्स हैं, जो असली नाम हैं, जो असली किरदार थे कभी या जो आज भी हैं, उनको काफ़ी अच्छे से, काफ़ी खूबसूरती से, काफ़ी ईमानदारी से यहाँ पर दिखाया गया, वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बस यही है कि जो एक तरफा उन्होंने दिखाने की कोशिश करी कि कांग्रेस बर्बाद कर रही है एंड बिला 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 एंड वो सारी चीज़ें मुझे अच्छी नहीं लगी। तो भाई मैं ये कहूँगा कि एक वन टाइम वॉच मूवी है, लेकिन सेकंड हाफ जो था वो काफ़ी अच्छा था, काफ़ी अच्छे से दिखाया गया है। एंड एक वो डायलॉग था, मतलब वो जो आ, जो रिपोर्टर अटल जी से शादी का प्रस्ताव रखती है, कश्मीर मुंह दिखाई में कश्मीर चाहिए, फिर अटल जी जवाब देते हैं कि मुझे दहेज में पूरा पाकिस्तान चाहिए। वो मैंने कभी पढ़ा भी था एंड इस मूवी में जब देखा तो वहाँ पे मज़ा आ गया। एंड मूवी के अंत में कुछ गूस बम्प्स टाइप की चीज़ें भी हो जाती हैं। तो ये बाकी एक्टिंग बेहतरीन है सभी की ही। एंड जो किरदार हैं, जो उनके नाम थे, मतलब जो जो असली पॉलिटिशियंस को यहाँ पर कवर किया गया, उनके जो कैरेक्टर्स, उनकी जो फेस है वो काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो ये है फिल्म भाई, आपने देखी है, लिख के बताना आप लोगों के इस मूवी पर क्या ठीक है। एंड एंड परफॉर्मेंसेस जैसा कि मैंने कहा बेहतरीन है, अच्छी लगती है, सो ये है। एंड मेरी तरफ से जस्ट थ्री स्टार आउट ऑफ फाइव इस फिल्म के लिए देखी है, लिख के बताना। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को। बिल्कुल niteshanand signing off, thank you.